जैहिन मैं निशान सौरव आप सभी को लेट्स कॉलिफार नाव में स्वागत करदा हूं बच्चों मैं सिटिंग एरेजमेंट टोपिक को आगे बढ़ा रहा हूं सिटिंग एरेजमेंट में मैंने लाइन से स्टार्ट किया था और लाइन में मैंने इसके सभी कॉंसेप्ट को करवा दिये थे और वहां से मैं कुछ को सब्सक्राइब कर लेंगे और टोपिक को आगे बढ़ाने से पहले जो भी चैनल से पहली बाट जुड़े हैं जो इस वीडियो को फर्स टाइम देख रहे हो सबसे पहले हमारे यूटूब चैनल लेट्स कॉलिफार नाव को सब्सक् एहां प्रओं इन चीज़ों को ध्यान दें हैं पर क्या करता है वह त्थे को मश्या चैनल णेल क्पिपल अर्ख़ीगरफिति, दर्एक जिए मश्यान आटृट devam पर्स एंस सभी का सिपस्दीघो तो नौर्ट डिरेक्शन में अब यह कराए कि यह से एट टू दा लिफ्ट आफ आफ जो यह नहीं पता है कि उस नंबर जो सर्टिन पिपन है उन में से जो कहां पर बैठा हुआ है यह तो पता नहीं है आके देखते हैं O sits 4 to the right of L, P sits immediate left of Q, M sits exactly in the middle of L and K, P sits 3rd from the right end, number of people between K and Q is same as that of people L, that of between L and K, only 10 people sitting to the left of K, के अपने यहां से स्टार्ट कर रहे है यह यह जो लाइन दिया गया है यहां पर है ना कि only 10 people sitting to the left of K, केवल 10 वेक्ती ही के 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 बाए तरफ बैठा हुआ है, अब ध्यान दे, facing किस direction में, ध्यान दे, facing किस direction में, नौर्थ में, जब facing नौर्थ में है तो इस तरह से हो नहीं है 10 people, अब यहां पर क्या कर रहा है कि जो K है, K के lift में केवल 10 people, 10 people बैठा हुआ है, अब ध्यान दे यहां पर, first, second, third, four, five, six, seven, eight, nine, ten, ten हो गया, और यहां पर के present है, 1, 2, 3, 4, five, six, seven, eight, nine, ten, और यहां पर के है, और एक statement यहां पर है, कि यहां सिर्ट से eight to the left of K, जो यहां है, वो K के eight lift में बैठा हुआ है, अब एक चीज़ यहां पर ध्यान दे, जब eight lift में है, तो one, two, three, four, five, six, seven, eight, यहां के हो जागा यहां, जब भी इस तरह से आ जाए, कि eight left, या eight right, या fourth left, या fourth right, अगर eight left है, या फिर eight right है, तो दोनों के बीच में gap होगा, वो हो जाएगा seven का, है ना, या फिर अगर fourth right या four left है, तो दोनों के बीच में gap हो जाएगा three का, है ना, अब आगे देखते हैं पर, अब यहां पर यह चीज़ ध्यान दे, कि number of people between, यहां पर only six person sit between o and p, यह नहीं है, number of, number of people between n and k is same as that of people r and k, n और k के बीच में जितने person बैठे हुए है, उतना ही person r और k के बीच में बैठा हुगा, आप द्यान दे, one, two, three, four, five, six, seven person है, n और k के बीच में, तो r और k के बीच में भी आपन क्या करते हैं, seven person को बैठा देते हैं, तो one, two, three, four, five, six, seven, और यहां पर हो जागा r, ठीक है, अब यहां पर देखते हैं, कि यहां पर क्या करा रहा है, कि number of people between k and q is same as that of l and k, अब यहां पर देखते हैं, कि q का position है, कहां पर, है न, q का जो position है, वो कहां पर है, p sits third from the right, यहां पर यह चीज दिहान दे, जो p बैठा हुगा है, है न, वो कहां पर है, right end से, थर्ड position पर है, यहां पर यह चीज ध्यान दे, यहां पर p नहीं, यहां पर q होगा, यह जो p है, यह p नहीं, यहां पर q हो जाएगा, यह, यह, यहां पर q होगा, क्या करा है, कि जो q है, q sits third from the external right end, जो q है, वो right end से third position पर है, one, two, three, means q यहां पर आ जाएगा, अब जो p है, प क्या है, p sits immediate left of q, जो p है, वो q के immediate left में है, है ना, जब face north direction में है, यह side right हो जाएगा, और इस तरफ क्या हो जाएगा, बच्चों है, पर लिफ्ट हो जाएगा, है ना, अब क्या करा है, कि number of people between k and q, number of people between k and q is same as that of between l and k, k और q के बीच में जितने person बैठे हुए है, जितने people है, उतना ही people k और q के बीच में होगा, है ना, number of people between k and q is same as that of l and k, k और q के बीच में जितने भी people बैठे हुए है, उतना ही people किसके बीच में बैठा हुआ है, तो l और k के बीच में, तो k और q के बीच में देखते हैं, तो 1, 2, 3, 4, 5, 5 person है, तो इसका मतलब है कि जो l और k के बीच में भी कितना person होगा हो, 5 person होगा, अब l को कहा पे देंगे, l को k और q के बीच में दे नहीं सकते, अगर माल लेते हैं कि l को यहाँ पे दे भीए, तो क का मतलब जो यह है वो के के लिफ्ट डिरेक्शन में आ जाएगा तो one two three four five है ना यह है जो यहाँ प्राइगा है one two three four five और यहां पर one two three four five ठीक है अब यहां पर ध्यान दे कि जो यह है यह अब द्यान दे कि यह दोनों के बीच में कितने परसन है one two three four five परसन है कि अगर यहां पर तीन परसन है यहां पर इस तरह से यहां पर के है यहां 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 पर आ जाएगा यहां पर यल है यहां पर के है तो one two three यहां पर आ जाएगा कहने का मतलब है कि यल और के के बीच में कितना का गैप होना चाहिए और नंबर का गैप होना चाहिए है ना means one two यहां पर और one two यहां पर मतलब जो यहां है वह यहां पर आएगा यहां का का पोजीशन यहां पर आजएगा अब दियान दे आगे क्या करा रहा है कि O sits fourth to the right of L जो O है वो कहां पर बेठा हुआ है L के fourth right direction में तो यहां पर fourth right किस तरफ हो जाएगा one two three four ओ यहां पर आजाएगा वो यहां यहां पर देखें तो one two one two three four five six seven eight nine ten eleven two eight 13 14 15 16 17 18 19 है यह अब क्या हो चुका है अब यह जो sitting arrangement है यह जो sitting arrangement है यह अब क्या हो चुका है complete हो चुका है कि यहां पर यह देखें कि किस तरह से questions पूछे जाते हैं जैसे जैसे यहां पर statement कहेगा उसी तरह से यहां पर हमें क्या करना होगा person को बैठाना होगा और सबसे पहले जब भी इस तरह का person आ जाए कि a certain number of people या फिर uncertain number of people तो इस step में क्या करेंगे कि उस point से start करेंगे जहां पर कुछ एक्जेक्ट पोजीशन दिया हुआ रहेगा जिसे मैंने स्टार्ट किया था यहां पर इस वाले point से मैंने स्टार्ट किया था कि only 10 people sitting to the left of k k k lift में केवल 10 people बैठे हो गया तो 12345678910 यहां से मैंने स्टार्ट किया था कि को यहां पर बैठाया था इसके बाद मैंने इस point को लिया था कि जो q है वो right से third position पे है तो 123 यहां पे इसके बाद आपन पी को बैठा दिये थे कि जो पी है वो immediate left है क्यों के इसके बाद मैंने यहां पे ले लिया था कि जो n है वो कहां पे बैठा हुआ है तो k k 8 left में बैठा हुआ थे यहां को बैठा दिये इसके बाद मैंने ले लिया था कि जो n और k के बीच में जितने भी person है उतना ही person k और r के बीच में है तो r को भी यहां पे sit कर दिया था मैंने इसके बाद मैंने क्या लिया था कि यल और k के बीचल है और k है मैं जैना जो यह है और के है यल और केancy के ठीक मीडमे कौन बैठा हुआ है यहां पे यहम को भी अपने बैठा दिये है तो लिस्क यहां पत्वापर दिया है इन चीज़ों को इहां सारा स्टुडिंट क्या करेंगे जैसे यहां पर सब्सक्राइब 6 इसके बाद क्या करेंगे कि यर्फ के ठीक मीड में यम है तो हो सकता है कि बहुत सारा स्टुडेंट को यहां पर लेंगे तो यहां है यहां पर देंगे तो यहां में यहां पर नहीं पर आ जाएगा और की ठीक 4 राइट में में 123.44 में ओहां है तो तो वेन टू-tू-3-4 से प्रेकड हैं ना यहां पर ओो होगा क्रेंगा तो यह być तो तो यहां पर दिएट-घंप फिर क्या हो जाएगा कि only six people sit between o and p और p के बीच में के वल six person बैठे हुए तो one two three four five six यह follow कर गया अब यहां पर देंगे तो one two three four five and six ध्यान दें कहां पर जा रहा है यह तो यह जो possibility कि इतना ही people के और q की बीच में भी होना चाहिए है ना इस वाले है ना इसे आप लोग नोट करेंगे